Limra News, हम दिखाते हैं सच। देश प्रदेश की सच्ची खबरों के लिए देखते रहिए Limra News.
हमने एक शाम चरागों से सजा रखी है। लखनऊ के एक शायर हैं, बहुत मशहूर, वाली आसी साहब। मैं उनके शेर से शुरू कर रहा हूँ कि हमने एक शाम चरागों से सजा रखी है, शर्त लोगों ने हवाओं से लगा रखी है। वो इस शर्त के बावजूद और इस ताख़ीर के बावजूद जिस तरह से आप लोग यहाँ पर मौजूद हैं और जिस तरह से यहाँ के जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं उन्होंने इतना बड़ा जलसा मुनक़िद किया है यहाँ पर और लोग यहाँ पर आए हैं, वो काबिल दाद है। और ये बात भी सामने आती है कि अभी अलीगेरियन जितने भी हैं उनके दिल में aligarh का दिल धड़कता है। और इस जो शेर मैंने पढ़ा था उसी के निस्बत से, उसी के रब्त से एक शेर मैं और पढ़ना चाहता हूँ, वो भी लखनऊ के ही शायर और बड़े शायर मजाज़ का शेर है। हालांकि उसमें मैं ज़रा सी तरमीम के साथ उसको सामने रखना चाहता हूँ कि शाम दर शाम जलेंगे तेरे यादों के चराग, शाम दर शाम जलेंगे तेरी यादों के चराग, नस्ल दर नस्ल तेरा दर्द नुमाया होगा। लेकिन ये, ये मजाज़ के लफ्ज़ हैं सर सैयद को खिराज अक़ीदत देते हुए, लेकिन जो सर सैयद की लास्ट विल थी वो आज शाम मैंने देखी, जिसका अंग्रेज़ी तर्जुमा aligarh में लगा हुआ है एक पत्थर के ऊपर, और उसमें सर सैयद ने कहा है कि मैंने ये मेरे बच्चों, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है कि I have made this institution for you and I hope that you will illuminate and light the whole atmosphere till the darkness is disappeared from the entire area. तो उसको देखते हुए और मजाज़ साहब की से बड़ी माजरत के साथ मैं दूसरे शेर में थोड़ी सी तरमीम कर रहा हूँ कि शाम दर शाम जलेंगे तेरी यादों के चराग, नस्ल दर नस्ल दर नस्ल उजालों की गवाही देगी। ये जो नस्ल हमारी बैठी है, ये हम सर सैयद को इस बात की गवाही देंगे कि जो उजाले उन्होंने पैदा किए थे और हमसे जो तवक्को की थी, ये उसी की एक शक्ल है कि हम सर सैयद डे मनाने के लिए यहाँ बैठे हैं। और ये खिराज अक़ीदत से ज़्यादा शायद ये बात प्रूव करने के लिए हम यहाँ आते हैं कि जो मिशन सर सैयद ने चलाया था वो फेल नहीं हुआ है, वो कामयाब है। और जिस नस्ल को उधर उन्होंने बदलने की कोशिश की वो यकीनन बदली है। और जिन हालात से उन्होंने एक साइंटिफिक सोसाइटी बनाई और उसके बाद फिर एक मदरसा बना, फिर एक कॉलेज बना और फाइनली यूनिवर्सिटी बनी, उसके बीच का जो पूरा का पूरा सफ़र है उसका आज मौका नहीं है। हालांकि उसमें कुछ पहलू ऐसे हैं कि जिनका ज़िक्र होना बहुत ज़रूरी है और बार-बार होना बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए ज़रूरी है कि हम रोज़ जब बातें करते हैं, अभी मेरी सदर साहब से बात हो रही थी और ये बात आई कि हालात बहुत ख़राब हैं, काम करना मुश्किल है, बहुत सी चीज़ें ऐसी हो रही हैं कि जिसमें आगे बढ़ना मुश्किल है। तो मैं वहाँ पे एक छोटी सी बात रखना चाहता हूँ कि क्या सर सैयद के ज़माने में हालात अच्छे थे? सर सैयद का कमाल ही यही है कि उन्होंने जिन हालात में काम किया और जिस हिम्मत से काम किया और जिस विजन से काम किया, उससे बुरे हालात तो नहीं हैं आज। बस फ़र्क इतना है कि वो सर सैयद थे जिन्होंने ये फ़ैसला किया कि मैं कैम्ब्रिज के लेवल का एक की एक यूनिवर्सिटी बनाना चाहता हूँ। तो उनके साथ इनायत रसूल साहब बैठे हुए थे। उन्होंने कहा, सैयद ये तो ठीक है, लेकिन दस लाख रुपए लाओगे कहाँ से? तो सर सैयद ने कहा कि रुपए तो अल्लाह देगा, आप हौसला तो करिए। तो मसला पैसों का बाद में आता है। अगर हम अलीग हैं और आज हम सर सैयद को अकीदत के साथ खिराज अकीदत देने बैठे हैं, तो हौसला हमारी शर्त होनी चाहिए, पैसा बाद में आएगा। और आप यहीं पे देखिए कि तमाम लोगों का डोनेशन अमीन साहब का, आपका, सबका है, और बहुत से यहाँ पर आइडियाज़ भी आए हैं कि हम लोग किस तरह से इन सब चीज़ों को कर सकते हैं।
तो सबसे बड़ी बात ये कि हम सर सैयद ने हालात का रोना कभी नहीं रोया। उन्होंने हर उनके साथ के जितने भी उनके दोस्त रहे हैं, उनको अगर आप पढ़ें तो डायलॉग्स उनके लिखे हुए हैं, बहुत जगहों पे मिल जाता है वो कि देखिए वो आपको ये कह रहे हैं, ये वो आपको काफिर कहते हैं, आप अपने हालात, आप अपने तरीक़ों को बदलते क्यों नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं यही लोगों को क्लियर नहीं होता। But Sir Syed was never apologetic. उन्होंने कहा कि जो कुछ मैं कहना चाहता हूँ वो मैं करके दिखा रहा हूँ। तो क्वेश्चन ये है कि हम अगर इस बात का की आड़ लें तो मेरे ख़्याल से किसी भी दौर में हिस्ट्री में मुझसे ज़्यादा यहाँ पर काबिल लोग बैठे हुए हैं, मैं कोई आलिम नहीं हूँ, लेकिन आप एक ज़रा सा नज़र करें पीछे तो ज़िंदगी में हिस्टोरिकली कौन सा ऐसा पीरियड रहा है जो कि बेहद आसानियों का पीरियड था किसी के लिए भी, और हमारे लिए तो ख़ास तौर पे क्या अंग्रेज़ों का पीरियड हमारे लिए बहुत अच्छा था या उसके पहले का पीरियड हमारे लिए बहुत अच्छा था? कौन सा ऐसा पीरियड है जो हमारे लिए बहुत अच्छा था जिसमें हम सेल थ्रू कर सकते थे? तो डिफ़िकल्टीज वर ऑलवेज there. और आज अगर हम ये कहें कि हालात, तो हालात के लिए लखनऊ का ये एक और शेर है कि गैर मुमकिन है कि हालात की गुत्थी सुलझे, गैर मुमकिन है कि हालात की गुत्थी सुलझे, अहले दानिश ने बहुत सोच के उलझाई है। तो ये तवक्को करना कि वो अहले दानिश जिन्होंने ये सब कुछ किया है वो आपके लिए आसानियाँ पैदा कर दें और आप एक दूसरी यूनिवर्सिटी बना लें, और आप मेराज फैज़ाबादी का भी एक शेर मुझे याद आता है इसी पे कि अपने काबे की हिफाजत तुम्हें ख़ुद करनी है, अब अबाबीलों का लश्कर नहीं आने वाला। तो जो कुछ भी करना है वो आपको करना है और उसके लिए विज़न की ज़रूरत है, अखलाक की ज़रूरत है, मोहब्बत की ज़रूरत है। वो अगर हमारे अंदर है तो हम सर सैयद को खराज अक़ीदत पेश कर सकते हैं। जितना कुछ वो दे गए हैं उससे इतना उतनी बड़ी सोसाइटी पैदा हुई है कि ये सर सैयद डे आज कितनी जगहों पे दुनिया में मनाया जा रहा है, इसका कैलकुलेशन आपको पाँच दिन के बाद पता चल पाएगा। आज की रात इसका कैलकुलेशन करना कि किन किन जगहों पर सर सैयद डे मनाया गया। अभी एक साहब ने मुझे, मेरे एक जुडिशल ऑफिसर हैं, उन्होंने बताया कि साहब एक हम लोग वहाँ पर हैं, एक इंटीरियर में हैं, और वहाँ पे आज सर सैयद डे मना रहे हैं, सर आप आ सकते हैं क्या? मैंने कहा भाई मुझे लखनऊ वालों ने बुला रखा है, मैं अपने घर जा रहा हूँ। लेकिन मैंने पूछा उनसे, मैंने कहा वहाँ कितने ऑफिसर हैं? तो उन्होंने कहा कि साहब हमारे यहाँ ऑफिसर तो हम तो अकेले हैं, लेकिन हमने इकट्ठा कर लिया है बहुत से लोगों को, और वो लोग अपनी गाड़ियों से और कैसे कैसे वहाँ पहुँच रहे हैं, और उन्होंने वहीं का एक गेस्ट हाउस लेकर सर सैयद डे मना रहे हैं वो। तो इनन्यूमरेबल लोगों को सर सैयद ने ये तौफीक दी है, और हमको सिर्फ एकजुट होना है और ये पहले तय भी करना है कि हमें करना क्या है। हम छोटे से इदारे चलाते हैं और उसमें हम ये तय नहीं कर पाते। माजरत के साथ कह रहा हूँ मैं, बहुत माजरत के साथ। मैंने, मैं पांच बार अभी अभी किसी ने मेरा शायद इंट्रोडक्शन दिया था, उसका मतलब ये नहीं कि मैं इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ, लेकिन उन्होंने ये भी बताया था कि मैंने पांच इलेक्शंस लड़े बार में और मैंने पांचों इलेक्शन जीते। लखनऊ यूनिवर्सिटी का भी मैंने तीन इलेक्शन जीता। तो जो बात मैं कहने जा रहा हूँ उस उससे मैं वाकिफ़ हूँ, ये इसके लिए सबूत दे रहा था आपको कि छोटे छोटे मसले एक इदारा चला रहे हैं, एक फंक्शन होगा, डायस पे कौन बैठेगा, किताब का इजरा कौन करेगा, पहले कौन बोलेगा, गुलदस्ता कौन देने जाएगा, इस पे इदारे टूट जाते हैं, इस पे इदारे टूट जाते हैं। तो अगर हमारा हौसला इतना ही है तो फिर सर सैयद का मिशन आप नहीं पूरा कर सकते। उसके लिए आपको अपनी अना को घर पे छोड़ना होगा और कासा लेके सामने आना होगा। ये जो सर सैयद को हम समझते हैं, मैं बहुत बहुत छोटा कर रहा हूँ क्योंकि मैं समझ रहा हूँ कि काफ़ी लोग जा चुके हैं और अगर गेट बंद ना किए गए तो आप लोग भी चले जाएंगे। तो इसलिए आ, मैं सिर्फ इतना इतनी सी बात कहना चाहता हूँ। ये फिर किसी दिन आ, कोर्ट में ये भी होता है कि साहब अगर आज जजमेंट नहीं हो पाता तो डेट हो जाती है। तो अगर आप अगले साल के लिए वादा करें तो मैं अगले साल की डेट के ऊपर बाकी अपनी स्पीच छोड़ देता हूँ कि आप अगले साल फिर बुलाएंगे, वरना आज के लिए ही आ, मैं समझता हूँ कि सर सैयद को अगर खिराज अक़ीदत देनी है और उनको खिराज अक़ीदत पेश करनी ज़रूरी क्यों है, इस पे भी एक जुमला आपसे कहना चाहता हूँ कि जो कुछ सर सैयद ने किया था वो भी हमारी बका के लिए था। और आज अगर हम सर सैयद को खिराज अक़ीदत ईमानदारी से देते हैं तो वो भी हमारी ही बका के लिए होगा। इसको जहन में रखें तो शायद हम लोग वो कर पाएंगे जो सर सैयद चाहते थे। शुक्रिया।
बहुत ही आला फ़सीह बलीग तकरीर के लिए बहुत शुक्रिया। आज के इस प्रोग्राम की ख़ास बात यह है कि लिमरा टीवी के ज़रिए इसका लाइव वेबकास्ट हो रहा है और ये पहली बार हुआ है। लिमरा टीवी के सरबराह अतहर काज़मी बज़ात ख़ुद यहाँ मौजूद हैं। शुक्रिया सर आपकी सर्विसेज का। अब वक्त है कि मोमेंटोज़ पेश किए जाएं। हम गुजारिश करते हैं सुहेल भाई से, शकील भाई और गुफरान भाई मेहमानों को मोमेंटोज़ पेश करें। सुहेल भाई तशरीफ़ लाएँ। मोमेंटो पेश किया जाएगा चीफ जस्टिस साहब को।
आ, बस मैं एक एक दो मिनट का वक्त लूँगा आपसे। एसोसिएशन के बारे में मैं कुछ कहना चाहता हूँ। हमारी एसोसिएशन।